एक बड़े ही पहुँचे हुए संत थे। कहीं से भिक्षा मांग कर लौट रहे थे। कुछ मिला नहीं था। रास्ते में उनका पैर एक खोपड़ी से टकराया। उन्होंने खोपड़ी को उठा करके देखा, उसके माथे की कुछ रेखाओं को पढ़ा और उसमें उन्होंने देखा कि इसकी अभी कुछ और दुर्गति होनी बाकी है, ऐसा लिखा था। उन्होंने खोपड़ी रख ली कि चलो बाद में इसका अध्ययन करेंगे। घर पहुँचे, देर हो चुकी थी, खाए पिए और सो गए। सुबह अंधेरे में उनकी पत्नी उठी, उन्होंने देखा कि झोले में कोई कठोर चीज़ है। उन्होंने उठाया कूट कूट कर अंधेरे में ही उसका आटा बना करके रख दिया। सुबह जब महान जी उठे, उन्होंने अपनी पत्नी से पूछा कि अरे वो मानव खोपड़ी कहाँ है? उनकी पत्नी बोली, मुझे तो नहीं पता था कि ये खोपड़ी है, मुझे लगा कोई खाने की चीज़ है, इसलिए अंधेरे में कूट कर मैंने उसका आटा बना दिया। तो वो जो पहुँचे हुए संत थे, उन्होंने कहा कि मैंने इसकी रेखाओं में जो पढ़ा था वो यही था कि अभी इसकी और दुर्गति होनी बाकी है, इसको अभी कूट कर आटा बनना है, केवल ठोकरों से काम नहीं चलेगा। यही हाल कुछ इस गठबंधन का भी होने वाला है, बस समय की प्रतीक्षा करिए।